शहर को कचरा मुक्त बनाने दुर्ग निगम शहरवासियों के साथ जागरूकता कार्यक्रम करने 17 सितंबर को करने जा रही है मुकाबला, जिसमें भाग लेने शहरवासियों से दुर्ग महापौर व निगम आयुक्त ने की अपील।
दुर्ग नगर पालिका निगम शहर में स्वच्छता को बढ़ावा देने और इंदौर शहर की तरह अपना दुर्ग शहर भी सुंदर स्वच्छ दिखाने के उद्देश्य को लेकर दुर्ग नगर निगम ने भी अलग अलग थीम पर 17 सितंबर को शहरवासियों के साथ मिलकर बड़ा जागरूकता कार्यक्रम करने की तैयारियाँ कर रहा है। इसके लिए बाकायदा 11 सितंबर से ही रजिस्ट्रेशन करने का कार्य शुरू किया गया है, जिसे बच्चों से लेकर एनजीओ और आम जनता को हिस्सा लेने के लिए अपील की जा रही है, ताकि वह स्वच्छता को लेकर अलग अलग प्रकार की होने वाली गतिविधियों का हिस्सा बन सकें। इस अवसर पर दुर्ग महापौर धीरज बाकलीवाल एवं निगम आयुक्त प्रकाश सर्वे ने शहर की जनता से अपील कर निगम की वेबसाइट पर जाकर कार्यक्रमों में हिस्सा लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कराने की अपील की है। वहीं निगम आयुक्त प्रकाश सर्वे ने बताया कि कार्यक्रम में जितने ज़्यादा लोगों की भागीदारी होगी, उस हिसाब से शहर को स्वच्छता के मामले में अच्छे नंबर मिलेंगे। इसलिए निगम द्वारा अपील की जा रही है कि शहर को स्वच्छ बनाने के लिए लोग आगे आएँ। गौरतलब है कि शहरी मामलों के मंत्रालय ने स्वच्छ भारत मिशन शहरी के आठ साल पूरे होने का जश्न मनाने के लिए 17 सितंबर से 2 अक्टूबर तक आधिकारिक तौर पर स्वच्छ अमृत महोत्सव शुरू करने की घोषणा की है, जिसके तहत खेल के साथ मनोरंजन के कार्यक्रम भी शामिल हैं, जिसमें 17 सितंबर की सुबह साइकिल रैली, प्लॉगिंग, स्रोत पृथक्करण के कार्यक्रम भी होंगे, जो शहर के इंदिरा मार्केट, पटेल चौक, गौरव पथ, इन जगहों पर कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जो कि स्वच्छता की थीम पर आधारित रहेगा। साथ ही स्वच्छता के प्रति जागरूकता पर आधिकारिक नुक्कड़ नाटक भी किए जाएँगे। ग्रैंड एशियन न्यूज़ के लिए दुर्ग से Naseem Faruki की रिपोर्ट।